हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी T. S. Eliot की poem journey of the magi. Magi कहते हैं बाइबल के तीन वाइस मैन को जो जीसस को देखने गए थे। उन्हें पता था कोई मसीहा आने वाला है और गॉड ने उन्हें साइंस दिए जिसकी मदद से वो जीसस के बर्थ प्लेस तक पहुंच पाए और जीसस को देख पाए। उन तीन वाइस मैन ने कुछ सर्वेंट के साथ और कैमल के साथ ये जर्नी कंप्लीट की। इस पोएम में उसी जर्नी के बारे में बताया है जो उन तीन मजाई ने कंप्लीट की जीसस क्राइस्ट को देखने के लिए। ये पोएम उन तीन मजाई में से एक मजाई के पॉइंट ऑफ व्यू से है, यानी यहाँ स्पीकर जो हमें ये कहानी सुना रहा है वो उन तीन मजाई में से कोई एक मजाई है। A cold coming we had of it. उस वक्त ठंड आ रही थी। Just the worst time of the year for a journey. Worst मतलब सबसे ख़राब। वो साल का सबसे ख़राब समय था एक सफ़र करने के लिए। And such a long journey, और वो भी इतने बड़े सफ़र के लिए। The ways deep and the weather sharp. रास्ते गहरे थे और मौसम तेज़ था, यानी बहुत तेज़ ठंड थी। The very dead of winter, वो सर्दी बहुत ज़्यादा भयानक थी। And the camels galled, sore footed, refractory, lying down in the melting snow. Galled मतलब परेशान, सोर मतलब दर्द, रिफ्रैक्टरी मतलब बेकाबू। वो बेकाबू और पैरों में दर्द वाले परेशान ऊँट उस पिघलती हुई बर्फ़ में लेट गए। उनके साथ ऊँट इसीलिए थे क्योंकि वो मजाई अपनी जर्नी ऊँट पर कर रहे थे। There were times we regretted. Regretted मतलब अफसोस होना। ऐसा समय भी आया जब हमें अफसोस हुआ। The summer palaces on slopes the terraces. Palace मतलब महल, स्लोप मतलब ढलान और टेरेस मतलब छत। गर्मी में ढलान पर जो उनके महल हैं उन महलों की छत को याद करके उन्हें अफसोस हो रहा था। And the silken girls bringing sharbat, और उस गर्मी में वो रेशमी लड़कियां उनके लिए शरबत लाती थी। वो याद करके उन्हें अफसोस हुआ कि उन्होंने क्यों अपने आरामदायक महल को छोड़कर ये जर्नी शुरू की। Then the camel man cursing and grumbling and running away. Cursing मतलब कोसना, ग्रम्बलिंग मतलब शिकायत करना। जो ऊँट चलाने वाले लोग थे वो उन मजाई को कोस रहे थे और शिकायत कर रहे थे, और कुछ तो उन्हें सफ़र में अकेला छोड़कर भाग गए। And wanting their liquor and the women. उन कैमल मैन को शराब चाहिए थी और औरतें चाहिए थी। And the night fires going out and the lack of shelters. रात को वो लोग जो आग जलाते थे वो ख़त्म हो जाती थी और उनके पास शेल्टर्स की कमी थी, यानी रात को रुकने के लिए कोई ठिकाना उन्हें नहीं मिलता था। And the cities hostile and the towns unfriendly. Hostile मतलब विरोधी, शहर उनका विरोधी था और टाउन के लोग उन्हें दोस्त नहीं समझते थे, यानी दोनों शहर और टाउन के लोग उनके साथ अच्छा बिहेव नहीं करते थे। And the villages dirty and charging high prices. और गांव बहुत गंदे थे और बहुत ज़्यादा कीमत लेते थे। सिटीज़ और टाउन के लोग उन्हें रहने को रूम्स नहीं देते थे। गांव के लोग उन्हें रहने देते थे, पर वहाँ बहुत गंदगी थी और उन रूम की कीमत बहुत ज़्यादा होती थी। A hard time we had of it. वो जर्नी उनकी ज़िंदगी का मुश्किल समय था। At the end we prefer to travel all night. Preferred मतलब किसी दूसरी चीज़ के कंपैरिजन में ठीक समझना। आखिर में हमने ये ठीक समझा कि हम पूरी रात भी अपना सफ़र जारी रखें। पहले वो लोग दिन में सफ़र करते थे और रात को आराम करते थे, पर अब वो बस ये चाहते थे कि ये सफ़र जल्दी से जल्दी ख़त्म हो, इसीलिए उन्होंने रात को भी अपना सफ़र जारी रखा। स्लीपिंग इन स्नैचेस। स्नैचेस मतलब जल्दी से, जल्दी से सोकर वो अपनी जर्नी फिर से स्टार्ट कर देते थे। With the voices singing in our ears saying that this was all folly. Folly मतलब मूर्खता। साथ में उनके कानों में एक आवाज़ गाना गा रही थी और वो कह रही थी कि ये सब कुछ एक मूर्खता है, यानी उनके मन में ये ख्याल आ रहा था कि ये जर्नी करना एक मूर्खता का काम है। Then at dawn we came down to a temperate valley. Dawn मतलब सनराइज से पहले का समय, टेम्परेट मतलब संतुलित, ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा। एक सुबह सूरज निकलने से पहले हम एक ऐसी घाटी में पहुँचे जहाँ का क्लाइमेट संतुलित था। अभी तक के सफ़र में उन्हें बहुत ठंडा लगा, पर अब वो जहाँ पहुँचे वहाँ का टेम्परेचर एकदम अच्छा था। Wet below the snow line. Snow line मतलब ऐसी लाइन जिसके ऊपर की ज़मीन स्नो से भरी होती है और उस लाइन के नीचे बर्फ़ नहीं होती। वो वैली गीली थी, यानी वहाँ पेड़ पौधों में नमी थी पर बर्फ़ नहीं थी, क्योंकि वो घाटी स्नो लाइन के नीचे थी। स्मेलिंग ऑफ वेजिटेशन। वेजिटेशन मतलब पेड़ पौधे। वहाँ बर्फ़ नहीं थी, इसीलिए वहाँ पेड़ पौधे उगे थे। उस घाटी से पेड़ पौधों की खुशबू आ रही थी। With a running stream and a water mill beating the darkness. Beating मतलब हराना। साथ में वहाँ एक पानी की धारा बह रही थी। इससे ये पता चलता है कि ठंडा कम था, इसीलिए पानी बर्फ़ नहीं था बल्कि लिक्विड था और बह रहा था। और एक पानी की चक्की थी जो उस अंधेरे को भी हरा रही थी, क्योंकि वो उस अंधेरे में भी चल रही थी, इसीलिए लिखा है कि वो पानी की चक्की अंधेरे को भी हरा रही थी।
वहाँ अंधेरा इसीलिए था क्योंकि अभी सूरज निकला नहीं था। सुबह सूरज निकलने से पहले ही वो लोग वहाँ पहुँच गए थे। And three trees on the low sky. Low sky मतलब होराइजन, जहाँ आसमान और ज़मीन मिलती हुई सी दिखती है। उस होराइजन में तीन पेड़ थे। यहाँ पोएट उन तीन पेड़ों की बात कर रहे हैं जहाँ जीसस और उनके साथ दो और लोगों को सूली पर चढ़ा दिया था। उन पेड़ों पर जीसस के हाथ पैरों में कीलें ठोकी थी और वहीं उनकी डेथ हुई। An old white horse galloped away in the meadow. Galloped मतलब तेज़ी से दौड़ना, मेडो मतलब घास का मैदान, और वहाँ एक बूढ़ा सफ़ेद घोड़ा था जो उस घास के मैदान में तेज़ी से दौड़ रहा था। बाइबल की एक book the book of Revelation में फोर हॉर्सेस ऑफ एपोक्लिप्स की बात की है, जो धरती पर तबाही मचाने आते हैं क्योंकि गॉड अर्थ के लोगों को पनिश करना चाहते थे उनके बुरे कामों की वजह से। और जीसस का जन्म भी इसीलिए हुआ था क्योंकि धरती में बुराई बढ़ गई थी। तो वाइट हॉर्स सिंबलाइज करता है जीसस को। Then we came to a tavern with vine leaves over the lintel. Tavern मतलब वो जगह जहाँ शराब मिलती है, लिंटल मतलब चौखट। फिर हम एक ऐसी दुकान में आए जहाँ शराब मिलती है और उसके दरवाजे की चौखट में वाइन की पत्तियाँ थी। यहाँ पोएट रेफरेंस दे रहे हैं बाइबल की स्टोरी पासओवर का, जिसमें लोग अपने घर के चौखट पर लैम्ब का खून लगाते हैं ताकि एंजल ऑफ डेथ उनके घर को पास करके चला जाए, इसीलिए नाम है पासओवर। यहाँ इस स्टोरी के बारे में इसीलिए बताया है क्योंकि चौखट पर खून नहीं था बल्कि वाइन के लीव्स थे। इसका मतलब है एंजल ऑफ डेथ जीसस को मार देगा। इस लाइन में पोएट असल में फ्यूचर में जीसस क्राइस्ट की डेथ का रेफरेंस दे रहे हैं। वो मजाई अभी जीसस के बर्थ को देखने जा रहे थे, पर पोएट ने ये पोयम काफ़ी बाद में लिखी जब जीसस की डेथ हो गई थी और जीसस हमारे लिए सिर्फ कहानियों में ही थे। इसीलिए मजाई की जर्नी में पोएट अपनी तरफ से हम सबके लिए रेफरेंस दे रहे हैं जीसस के बर्थ के बाद फ्यूचर में उनके साथ जो घटनाएँ हुई उनका। यहाँ मजाई को अभी इन सब रेफरेंसेस के बारे में नहीं पता, बस मजाई की जर्नी में इन रेफरेंसेस का यूज़ करके पोएट हमारे लिए ये पोएम इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं। Six hands at an open door dicing for piece of silver. Dicing मतलब पासा फेंकना यानी जुआ खेलना। उस खुले हुए दरवाजे पर छह हाथ थे जो जुआ खेल रहे थे एक सिल्वर के पीस के लिए। छह हाथ मतलब छह लोग। जीसस क्राइस्ट के एक डिसाइपल थे जूडास, जिन्होंने जीसस को बेच दिया था तीस सिल्वर कॉइन के लिए। यहाँ पोएट उसी कहानी का रेफरेंस देते हुए कह रहे हैं कि वो छह लोग जुआ खेल रहे थे एक सिल्वर के टुकड़े के लिए।
And feet kicking the empty wine skins. पुराने ज़माने में एनिमल की स्किन से बॉटल्स बनाई जाती थी जिनमें वाइन स्टोर करते थे, उसी को कहते थे वाइन स्किन। वो लोग अपने पैरों से उस खाली वाइन स्किन को किक कर रहे थे, अपने हाथों से वो पासा फेंक रहे थे और पैरों से वाइन स्किन को किक कर रहे थे। But there was no information and so we continued. वो मजाई वहाँ आए थे क्राइस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन लेने, पर वहाँ उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली तो उन्होंने अपना सफ़र जारी रखा। And arrived at evening not a moment too soon finding the place. और शाम के वक्त वो उस जगह पर पहुँच गए जहाँ जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ। Not a moment too soon का मतलब है वो एकदम समय पर पहुँचे, ना कि कुछ देर पहले ही पहुँच गए। It was you may say satisfactory. Satisfactory मतलब संतोषजनक। तुम कह सकते हो कि वो संतोषजनक था। तुम कह सकते हो का यहाँ मतलब है कि वो मजाई थोड़ा डिसअपॉइंटेड थे उस बर्थ की जगह को देखकर। All this was a long time ago I remember. In line से हमें पता चलता है कि जो मजाई हमें ये जर्नी के बारे में बता रहा है वो ये सब जर्नी करते वक्त नहीं बोल रहा, बल्कि बाद में वो इन दिनों को याद करते हुए हमें वो बातें बता रहा है। ये सब बहुत समय पहले की बात थी, मुझे याद है। And I would do it again, और मैं ये जर्नी दोबारा करूँगा। But sat down this sat down. Sat down का मतलब है किसी चीज़ को लिख कर रिकॉर्ड कर लेना। इसे लिख लो, इस बात को लिख लो। This were we led all that way for birth or death. इस बात को लिख लो कि क्या हमने ये सारा रास्ता बर्थ के लिए चला या डेथ के लिए, यानी क्या उन मजाई ने ये जर्नी किसी के जन्म के लिए की या फिर किसी की मृत्यु के लिए। बर्थ तो हम जानते हैं कि जीसस क्राइस्ट का था, पर डेथ किसकी ये पोएट आगे की लाइंस में बताएँगे। There was a birth certainly, we have evidences and no doubt. Magi ने पहले क्वेश्चन किया कि उन्होंने ये जर्नी बर्थ के लिए की या डेथ के लिए। अब अपने ही क्वेश्चन का आंसर करते हुए वो कह रहे हैं कि there was a birth certainly. Certainly मतलब डेफिनेटली। डेफिनेटली वहाँ एक जन्म तो हुआ था। एविडेंसेस मतलब सबूत, हमारे पास सबूत हैं और इस बात में कोई शक नहीं कि वहाँ जन्म हुआ था। I had seen birth and death but had thought they were different. मैंने देखा था जन्म को और मृत्यु को, पर अभी तक मैंने ये सोचा कि ये दोनों अलग चीज़ें हैं।
This birth was hard and bitter agony for us. Bitter मतलब कड़वा, एगनी मतलब पीड़ा। ये बर्थ हमारे लिए मुश्किल था और एक कड़वी पीड़ा के जैसा था। लाइक डेथ, आर डेथ, मृत्यु की तरह था, हमारी मृत्यु की तरह। यहाँ मजाई ने आंसर कर दिया कि वो डेथ की बात क्यों कर रहे थे। वो इस बर्थ को अपनी डेथ कंसिडर करते हैं क्योंकि इस जर्नी में उनके अंदर काफ़ी चेंजेस आए। उनका स्पिरिचुअल रिबर्थ हुआ, उनके ओल्ड वर्जन की डेथ हुई और ये चेंज उनके लिए मुश्किल था क्योंकि उनके रिलीजन में वो मल्टीपल गॉड्स की पूजा करते थे। जीसस के बर्थ के बाद उन रिलीजियस प्रैक्टिसेस का एंड होने वाला था जिसे उस वक्त पैगैनिज्म कहते थे। यानी पैगैनिज्म का एंड हुआ और अब क्रिश्चियनिटी की शुरुआत हुई। पैगैनिज्म से क्रिश्चियनिटी की तरफ शिफ्ट एक बड़ा और मुश्किल शिफ्ट था। We return to our places, these kingdoms. हम अपनी जगह पर वापस आ गए, इन राजपाट में वापस आ गए। But no longer at ease here. Ease मतलब आराम, हम यहाँ आराम से नहीं रह पाए। इन ओल्ड डिस्पेंसेशन, डिस्पेंसेशन मतलब व्यवस्था, इस पुरानी व्यवस्था में हम आराम से नहीं रह पाए। With an alien people clutching their gods. Clutching मतलब पकड़ना। अब मजाई को बाकी लोग एलियंस की तरह लग रहे थे जिन्होंने अपने भगवान को पकड़ कर रखा था, क्योंकि वो मजाई जीसस को देखकर आ चुका था और समझ चुका था कि अभी तक वो सब फॉल्स आइडल्स की पूजा करते थे, पर उसके किंगडम के लोग अभी भी वही पुराने गॉड्स की पूजा करते थे, इसीलिए मजाई को वो किंगडम के लोग एलियंस की तरह लग रहे थे। और उन सब के बीच अब मजाई आराम से नहीं रह पा रहा था। I should be glad of another death. Glad मतलब खुश होना, मुझे एक और मौत से खुशी होनी चाहिए। एक बार पहले ही उनके ओल्ड बिलीफ्स की डेथ हो चुकी है, इसीलिए वो कह रहा है कि एक और डेथ से उसे खुशी होगी। उन लोगों के बीच रहना अब मजाई को अच्छा नहीं लग रहा जो गलत भगवान की पूजा कर रहे हैं, इसीलिए वो मजाई सोच रहा है कि वो एक और डेथ से खुश होगा। यहाँ पर ये पोएम एंड होती है। Thank you for watching.